Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. In numerical analysis की सीरीज़ में आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ chapter number two, interpolation of equal interval. इस पर बेस मैं आपको एग्जाम में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं वो कराऊंगी। इसमें ज़्यादा नहीं है, बस तीन ही, चार पांच क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको इस वीडियो में आपको कवर कराने की कोशिश करूँगी, क्योंकि एग्ज़ाम्स में आ, कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो रेगुलर रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं और रेगुलर एग्ज़ाम्स में आते रहते हैं। तो आपको उनका पैटर्न और किस तरह से वो हमें कॉपीराइट करना है और किस तरह से सॉल्व करना है वो मैं पूरा इस आपको बताऊंगी। और मैंने पूरे क्वेश्चंस का सोल्यूशन कर रखा है जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आ चुके हैं। और Numerical Analysis में स्टूडेंट हमें साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउड होता है, तो आप बाय कैलकुलेटर आप इसके जो कैलकुलेशन है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो हम अपना क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। समीशन वन से टेन you x की वैल्यू ये रखी है, summation four to ten U x की वैल्यू ये है और summation seven to ten U x की वैल्यू ये है एंड you ten की वैल्यू four zero three six five. और फाइंड करने के लिए क्या कहा है कि you one, तो इसका मतलब यह है कि फंक्शन ऑफ वन की वैल्यू हमें ये है और फंक्शन ऑफ फोर की वैल्यू थ्री, ये सब वैल्यूज़ दे रखी हैं, और यह है फंक्शन ऑफ सेवन और ये फंक्शन ऑफ टेन। अब हमें फाइंड आउट करने के लिए क्या कहा है, सिर्फ you one, ठीक है। तो here we are given the cumulative frequency से एफ एक्स, ठीक है। हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करेंगे पहले एफ एक्स की, वी आर गिवन. तो अब हमने इसको इस फॉर्म में लिख दिया, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये दे रखा है। ये जो हमें नीचे लोअर में जो लिमिट्स दे रखी हैं फोर वन फोर सेवन, और इसका मतलब क्या होगा, समेशन टेन टू टेन, ठीक है, इसका मतलब टेन। और हमें you one तो फाइंड आउट करना है, तो इसमें हमें फंक्शन एफ वन की वैल्यू क्या दे रखी है, जिसको हमने इस तरह से लिख दिया है, ठीक है, four five zero zero five zero zero four two six. और एफ फोर की वैल्यू क्या दे रखी है हमें, three two nine two four zero, ठीक है। और एफ सेवन की वैल्यू दे रखी है one seven five two one two. इसी तरह से एफ टेन की वैल्यू, ठीक है, यहाँ टेन है, एफ टेन की वैल्यू क्या दे रखी है हमें, U ten four zero three six five. तो the difference table for F x is as follows. तो हमें इसकी एक डिफरेंस टेबल बनानी है, तो हमें किस तरह से बनानी है, देखिए टेबल मैंने बना दी है। यहाँ पे फर्स्ट एक्स का कॉलम, यहाँ एफ एक्स का कॉलम और यहाँ पे del F x, del square F x, del cube F x. अब यहाँ पे ये देखें कि इंटरपोलेशन ऑफ इक्वल इंटरवल, इनका जो इंटर मतलब चैप्टर का नाम से हमें पता चल रहा है कि इक्वल इंटरवल में है, तो हम इसका मतलब हमारे पास क्या लगेगा, सिर्फ न्यूटन फॉरवर्ड फार्मूला लगेगा, ठीक है। तो हमारे पास वन फोर सेवन और टेन, इससे हमें पता चल गया। देखिए क्योंकि x में जैसे कि हमारे पास फंक्शन वन जो दे रखा था, ये एफ वन, इसका मतलब वन फोर सेवन और टेन, इनका जो बीच का डिफरेंस है आप देखें तो वो सब में इक्वल ही आएगा। तो मैंने देखिए टेबल भी यहाँ पे लिख दिया one four seven ten x, ठीक है। फोर में से वन माइनस करेंगे तो थ्री, सेवन में से फोर माइनस करेंगे तो थ्री और टेन में से सेवन माइनस करेंगे तो थ्री। इसका मतलब इंटर इंटरपोलेशन हमारा कैसा है, इक्वल इंटरवल का है। और एफ एक्स जो इसकी वैल्यू दे रखी है क्वेश्चन में वो हमने यहाँ रख दी। अब डेल एफ एक्स कैसे निकालते हैं, जो हमारे पास ये जो सेकंड वैल्यू होती है उसमें फर्स्ट वैल्यू माइनस करने से, ठीक है। जैसे कि अब हम इसको नंबर दे देते हैं, ये हो गया हमारे पास फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ठीक है। ये वैल्यू हमने कैसे निकाली, सेकंड में से वन को माइनस करके, और ये वैल्यू कैसे निकाली है, थ्री में से टू को माइनस करके, मीन्स ये वाली इस पूरी वैल्यू में से इसको माइनस करा तो ये माइनस में आएगी, ठीक है। इसी तरह से four four zero three three six five में से माइनस करेंगे one seven five two one, तो हमारे पास आंसर आएगा माइनस के one three four eight four seven. अब हमें इसी तरह से डेल स्क्वायर एफ एक्स निकाला, और देखो इससे लिखने का पैटर्न क्या है, हमें ये इन दोनों का डिफरेंस है तो इन दोनों के बीच में ही ये लिखना है, यहाँ और यहाँ नहीं लिखना, ठीक है। तो डिफरेंस है तो हमें यहाँ बीच में ही लिखना है, ठीक है। अब अब क्या करना है, इन दोनों का डिफरेंस निकालना है, तो हम क्या करेंगे, minus one five four zero two eight में से जब माइनस करेंगे इसे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो ये होगी। इसी तरह से इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ये वैल्यू, मीन्स अब इन दोनों का डिफरेंस निकाला तो ये है और इन दोनों का डिफरेंस निकाला ये आया है। अब हमें अगेन क्या करना है, डेल क्यूब एफ एक्स, ये तब तक करना है जब तक लास्ट में एक सिंगल वैल्यू ना आ जाए, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू ज़ीरो टू थ्री, ठीक है। तो ये यहाँ पे आ गई। Now we shall find F two, ठीक है, जो कि हमें you one निकालना है। तो you one निकालने का फॉर्मूला होता है F one minus F two. So F two is equal to summation two to ten U X, ठीक है। तो taking A X plus H is equal to two, ठीक है, we get ए की वैल्यू क्या है हमारे पास यहाँ पे वन, ठीक है, और एच जो हमारे पास डिफरेंस है तो x into three is equal to two, ठीक है। ये टू क्यों है, क्योंकि हमें फंक्शन टू पर वैल्यू निकालनी है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाय थ्री। अब हम इसमें लगाएंगे न्यूटन्स फॉरवर्ड फार्मूला, ठीक है। तो एफ टू के लिए हम वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एफ वन प्लस डेल मतलब plus x del F one plus x minus x one upon two factorial del square F one, फिर एक्स एक्स माइनस के वन एक्स माइनस के two upon three factorial del cube F one, ठीक है। क्यूब तक ही लेंगे क्योंकि हमने हमारे टेबल में क्यूब तक ही वैल्यू आई थी उसकी। एफ वन की वैल्यू जो हमें क्वेश्चन में गिवन है वही रखा, एक्स की वैल्यू अभी हमने फाइंड आउट करी है वो रखी है, तो वन बाय वन की वैल्यू जो है हमारे पास डेल एफ वन की वैल्यू जो अभी हमने टेबल में से फाइंड आउट करी है, ये वैल्यू जो हमने टेबल में से अभी फाइंड आउट करी थी ये है हमारे पास डेल एफ वन की वैल्यू। इसी तरह से जब डेल स्क्वायर एफ एक्स की वैल्यू आएगी जो तो हम ये वैल्यू रखेंगे, डेल क्यूब एफ एक्स की वैल्यू की जहाँ आएगी वहाँ हमें ये वैल्यू रखनी है।
सो, हमने फॉर्मूला में वैल्यूज़ रख दी। अब इसी तरह से x की जगह वन बाई थ्री, इस पूरे में हमने जहाँ x की जगह है वहाँ पर वैल्यूज़ रख दी और डेल स्क्वायर एफ वन की वैल्यू जैसे मैंने आपको बताई थी वो वैल्यू रख दी और यहाँ पे डेल क्यूब एफ थ्री की जगह टू ज़ीरो टू थ्री रख दिया। अब यहाँ पे देखिए एक्स की वैल्यू वन बाई थ्री है, एक्स में से माइनस करेंगे वन तो हमारे पास माइनस के टू बाई थ्री, एक्स में से माइनस करेंगे टू तो माइनस के फाइव बाई थ्री, ठीक है। अब हमारे पास इन सबको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद बाइक साइंटिफिक कैलकुलेटर आप इन्हें ईजिली सॉल्व कर लेंगे और सॉल्व करने के बाद हमारे पास आंसर आ गया ये। लेकिन हमें फाइंड करना है क्या है, you one. अब you one को जब हमें फाइंड आउट करना है तो फॉर्मूला होता है F one minus F two. अब हमने एफ टू फाइंड आउट कर लिया है, ठीक है, और एफ वन हमारे पास गिवन है ऑलरेडी, जो क्वेश्चन में दे रखा है five zero zero four two six, minus करेंगे जो हमारा एफ टू की वैल्यू आई है तो इससे हमारे पास you one का आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a second degree polynomial passes through zero one one three two seven and three thirteen, find the polynomial, ठीक है। अब इन्होंने कहा है कि सेकेंड डिग्री पॉलिनोमियल इस तरह से पासेस हो रही है, हमें इसका पॉलिनोमियल फाइंड आउट करना है। अब इसका आप देखें कि हमें जो इंटरवल दे रखा है किस तरह से दे रखा है, ज़ीरो वन, जो स्टार्टिंग की एक्स एक्सिस होती है, जैसे कि एक्स और वाई एक्सिस होती है ना, तो हमारे पास ये क्या है एक्स एक्सिस, तो ये देखिए ज़ीरो वन टू थ्री, इसका मतलब इक्वल इंटरपोलेशन है इसमें, तो हम इक्वल डिफरेंस वाला फॉर्म टेबल बना सकते हैं इसमें। अब हमने क्या करा, टेबल बनाई, the difference table is as follows, x is equal to जैसे कि zero one three zero one two three, ठीक है, और एफ एक्स जो हमें नेक्स्ट वैल्यू दे रखी है, जैसे कि यहाँ पे वन दे रखा था, यहाँ पे थ्री है, यहाँ सेवन और ये थर्टीन, तो ये हमारे पास फंक्शंस दे रखे हैं f x one three seven thirteen. Del f x कैसे निकालेंगे, इन दोनों का डिफरेंस ये है, इन दोनों का डिफरेंस ये है और इन दोनों का डिफरेंस ये है, हमने इनके मिड में रखा है। फिर डेल स्क्वायर एफ एक्स निकालेंगे तो इन दोनों का डिफरेंस ये, इन दोनों का डिफरेंस ये, फिर डेल क्यूब एफ एक्स निकालेंगे तो इन दोनों का डिफरेंस ये आ जाएगा, ठीक है। फिर हमने इसमें फॉर्मूला लगा दिया, न्यूटन्स फॉरवर्ड फार्मूला ही लगेगा। फॉर्मूला है F A plus U H is equal to F A plus U del F A plus U U minus के one upon two factorial del square F A, क्योंकि डेल क्यूब वाला हमने इसलिए नहीं लिया, वहाँ जीरो है क्या, ठीक है। तो expanding up to second second degree order, ठीक है। तो डिफरेंस ओनली हमारे पास देख लो, पुट ए की जगह ज़ीरो, क्योंकि जो हमारे पास फर्स्ट वैल्यू आती है वो क्या है ज़ीरो, क्योंकि हमें इंटरवल में ज़ीरो वन टू और थ्री दे रखा था ना, तो ज़ीरो हमारे पास फर्स्ट वैल्यू है। एच हमारे पास डिफरेंस है वन और U is equal to x है, ठीक है। अब हमें क्योंकि पॉलिनोमियल फॉर्म में निकालना है, हमें पॉलिनोमियल में क्वाड्रिक फॉर्म में हमें फाइंड आउट करना है, तो यहाँ एक्स आ जाएगा। तो f x is equal to f zero, a की जगह ज़ीरो, you की जगह एक्स, डेल एफ ज़ीरो की वैल्यू जो हमारे पास फर्स्ट डिफरेंस आई थी वो है टू, और एक्स की जगह एक्स, मतलब फिर तो वही वैल्यू है कि मतलब यू की जगह एक्स और two factorial del square F A की जगह ज़ीरो, वैल्यूज़ रखी हमने, इसको सॉल्व कर दिया तो हमारे पास क्वाड पॉलिनोमियल फॉर्म क्या आ गई, x square plus x plus.